बच्चों में भूख की कमी बढ़ती हुई एक समस्या है। इसके अलग अलग कारण हो सकते हैं, जैसे कि बहुत ज़्यादा गर्मी होना या बहुत ज़्यादा ठंडी होना, या फिर बच्चे के अंदर विटामिन की कमी होना, या फिर बच्चे का स्वभाव ऐसा होना। ऐसे बहुत सारे कारण होते हैं। पर कुछ घरेलू उपाय हैं, अगर हम इस चीज़ को फॉलो करते हैं ना, कुछ टिप्स हैं, अगर आप इस चीज़ को फॉलो करेंगे ना तो बेबी जो है अच्छे से खाना खाने लगेंगे, खाने में जो है उनको इंटरेस्ट आने लगेगा। ऐसा नहीं कि वो जो है एकदम से चार रोटी खाने लगेंगे, थोड़ा थोड़ा करके खाएंगे पर इंटरेस्ट लेकर के खाएंगे, जिससे कि बच्चे का विकास जो है वो बहुत अच्छे से होगा। और बच्चे के विकास के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है कि बच्चे को सभी ज़रूरी पोषक तत्व जो है बहुत अच्छे से मिले, जिससे कि उनका जो शारीरिक और मानसिक विकास है वो बहुत अच्छे से हो। नमस्कार, मैं दीपिका being mummy चैनल में आपका स्वागत करती हूँ और आज अपने इस वीडियो में कुछ ज़रूरी टिप्स लेकर के आई हूँ, जिसे अगर आप फॉलो करेंगी तो आपका बेबी जो है बहुत अच्छे से खाना खाने में इंटरेस्ट लेना शुरू कर देंगे। तो चलिए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट टिप है जो कि बहुत काम करता है, आप अपने बच्चे के साथ बैठ करके खाना खाइए। जब आप ये टाइम देना स्टार्ट कर देंगी ना तो यकीन मानिए आपका बच्चा यानी आपका जो बेबी है वो धीरे धीरे जो है खाने में इंटरेस्ट लेना स्टार्ट कर देंगे। आपको खाते हुए देखेंगे ना तो वो भी खाएंगे, साथ में बैठ करके खाएंगे। आप बेबी को जो है छोटे छोटे टुकड़े बना करके दीजिए, मतलब छोटा छोटा जो निवाला होता है ना वो रेडी कीजिए और आप अपने बेबी को बोलिए कि चलो कंपटीशन करते हैं कि कौन पहले खाएगा। इस तरह से ना छोटी छोटी जो है ना रोमांचक चीज़ें कीजिए जो जिससे कि ना उनको इंटरेस्ट आएगा और वो आपसे जीतने के चक्कर में है ना जो खाना जो है वो फिनिश करना स्टार्ट कर देंगे। उनको लगेगा कि अरे मुझे ख़त्म करना है, मुझे फिनिश करना है, मम्मा को हरा देना है। तो इस तरह से अगर कंपटीशन करेंगी ना और तो बेबी जो है ख़त्म करने लगेंगे या खाने को। या फिर आप जो है बेबी को छोटा छोटा बाइट खिलाइए और इधर उधर की बातें कीजिए, इससे भी बेबी को इंटरेस्ट आएगा और आपकी बातों में वो ध्यान देंगे और जो है इससे भी वो खाना खाना स्टार्ट कर देंगे, उनको स्वाद पता चलने लगेगा। तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। नेक्स्ट टिप है कि आप जो है ना कार्टून वाले जो बर्तन होते हैं ना उनको इस्तेमाल कीजिए खाना खिलाते समय। आजकल तो मार्केट में हर बच्चे का जो फेवरेट कैरेक्टर है ना उसका कार्टून का प्लेट, चम्मच और उनका जो ग्लास, कटोरी, बाटी जो भी है वो सारी चीज़ें बहुत ही ईजिली मिल जाती है। तो अगर आप अपने बेबी को ना उस तरह के कार्टून वाले बर्तन में खाना खिलाएंगी ना तो बेबी उस चीज़ को देख करके खुश हो करके कि उसमें एकदम खो जाएंगे कि उनके पास जो है जैसे मिकी माउस का प्लेट है तो एकदम खुश हो जाएंगे कि वाओ मेरे पास मिकी माउस का प्लेट है, और वो जो है ना उसमें इंटरेस्ट ले लेंगे और वो एक अलग ही खुशी में चले जाते हैं, जिस वजह से कि बच्चे जो हैं प्लेट का खाना ख़त्म करने लगते हैं। तो आप जो है कार्टून वाले बर्तन भी ज़रूर ला करके रखिए, अपने बच्चे के मनपसंद कैरेक्टर का ला कर रखिए, तो इससे भी बच्चे को इंटरेस्ट आता है खाना खाने में।
नेक्स्ट टिप है कि बच्चों की भूख को बढ़ाने के लिए ना आप विटामिन्स का भी यूज़ कर सकती हैं, बट विटामिन को यूज़ करने से पहले एक बार आप ज़रूर आपके चाइल्ड एक्सपर्ट के साथ बात कर लीजिएगा, उसके बाद ही आप विटामिन्स यूज कीजिएगा। बच्चे को जब भी कभी-कभी ऐसा भी होता है ना कि बच्चे को भूख नहीं लगती है, तो किस वजह से नहीं लगती है, क्योंकि उनके अंदर जो है विटामिन बी और फॉलिक एसिड की कमी हो जाती है। तो कई बार ऐसा होता है कि बच्चे को भूख नहीं लगता है। पर इन दोनों दवाइयों को स्टार्ट करने से पहले, इन विटामिन्स को स्टार्ट करने से पहले आप अपने एक्सपर्ट्स के साथ ज़रूर बात कर लीजिएगा। विटामिन बी जो होता है ना वो भूख लगाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है और फॉलिक एसिड जो है ना ब्रेन डेवलपमेंट के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो इसलिए आप इन विटामिन्स को अपने डॉक्टर से कंसल्ट करने के बाद अपने बच्चे को ज़रूर दीजिएगा, इससे भी आपकी काफ़ी हेल्प होगी। नेक्स्ट टिप है कि आप अपने बच्चे को जो है ना मौसमी जो फल होते हैं, मतलब जिस मौसम के अंदर जो फल मिलता है वो फल फल जो है आप अपने बच्चे को ज़रूर से खिलाएं। देखिए, खाने के साथ साथ जो है ना बच्चे को फल इंट्रोड्यूस करना भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि फल के अंदर जो है ना बहुत सारे विटामिन्स मिलते हैं जो कि बच्चे का सही से विकास होने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और फल क्या होता है ना, कलरफुल भी होता है, थोड़ा जो उनका टेस्ट है वो मीठा होता है, खट्टा होता है, डिपेंड ऑन फ्रूट कि आपने किस तरह का फ्रूट लिया है अपने बच्चे के लिए। तो अगर आप अपने बच्चे को मौसमी फ्रूट्स भी खिलाते हो ना तो इससे बच्चे का विकास भी बहुत अच्छे से होता है। तो आप अपने बच्चे को एक बार सारे जो भी मौसम में मिलने वाले फल होते हैं ना वो इंट्रोड्यूस करवाइए, जैसे मौसमी हो गया, चीकू हो गया, सेब हो गया, केला हो गया, अंगूर हो गया, जो भी आपके आसपास में मिलता है मौसम के हिसाब से जो फल मिलता है और जिस फल को खाने में बच्चे इंटरेस्ट लेते हैं ना वो फल आप अपने बच्चे को बार बार खिलाइए। तो इससे भी जो है ना बच्चे को खाने में इंटरेस्ट होगा, क्योंकि फल जो है ना बहुत अच्छे से जल्दी से पच जाता है और उसके अंदर जो है ना बहुत सारे विटामिन्स भी मिलते हैं। विटामिन्स अच्छी क्वांटिटी में मिलते हैं ना तो बच्चे को भूख भी लगता है और बच्चे का विकास भी सही से होता है। तो आप इस टिप को भी ज़रूर फॉलो कीजिएगा। नेक्स्ट टिप है कि आप अपने बच्चे को थोड़े थोड़े टाइम पर जो है ना कुछ हेल्दी खिलाइए, मतलब कुछ ना कुछ खिलाते रहिए, हेल्दी वाला कुछ ना कुछ खिलाते रहिए। इससे बच्चे को समझिए अगर एक बार में उन्होंने अच्छे से नहीं खाना खाया ना, मतलब कुछ पौष्टिक जो है उनको उसकी कमी रह गई, कुछ अच्छा सा नहीं खाया, तो नेक्स्ट टाइम जब आप मिल देंगी ना तो उससे उनका पेट भर जाएगा। तो थोड़े थोड़े टाइम पर आप बच्चे को खाना खिलाते भी रहिए। इससे क्या होगा ना, उनका खाना पचाने की जो स्पीड है ना वो भी बढ़ेगी। उनके दिमाग में एक मैसेज जाएगा कि हमें जो है अगले तीन घंटे के बाद वापस से खाना है, फिर अगले तीन घंटे के बाद वापस से खाना है। तो उनके ब्रेन को ये मैसेज जाता रहेगा, तो उनका बॉडी जो है काम करता रहेगा, खाना पचाता भी रहेगा, जिससे कि उनको जो है ज़रूरी पोषक तत्व भी जो है टाइम टाइम पर मिलता रहेगा, मतलब उनकी शरीर को जो है उस खाने से मिलता रहेगा। तो आप अपने बच्चे को जो है थोड़े थोड़े टाइम पर खाना खिलाइए। अब थोड़े थोड़े टाइम का मतलब ये बिल्कुल भी नहीं होता है कि आप बच्चे को जो है खाना खिलाएं उसके आधे घंटे या एक घंटे या डेढ़ या दो घंटे के बाद वापस से खिला दीजिए। अगर आपका जो baby है वो टू ईयर प्लस हो चुका है ना, तो आप जो है तीन घंटे का गैप रखिएगा नेक्स्ट मील के लिए, नहीं तो खाना अच्छे से पचेगा ही नहीं और नेक्स्ट खाना भी नहीं खाएंगे, बच्चे चिड़चिड़े हो जाएंगे। तो इस चीज़ को ज़रूर ध्यान रखिएगा।
I hope आपके लिए वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव होगा। अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, साथ ही इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर भी कीजिएगा और इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस को देखने के लिए, being mummy फैमिली का पार्ट बनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और साथ ही जो बेल आइकॉन है उसे भी ऑन कर दीजिएगा।